तुम्हारे ही वास्ते पैदा हुए दुनिया के नजारे, चमकते हैं तुम्हारी रोशनी से चांद और तारे। तुम्हारा गम है गम, औरों का गम ख्वाबों कहानी है। तुम्हारा खून है खून, हमारा खून पानी है। और यादव नहीं है इस देश में।
Azamgarh का यादव किसी का बधुआ मजदूर नहीं है, Akhilesh Yadav का बधुआ मजदूर नहीं है। अगर उनको शर्म करनी चाहिए या यहाँ से लड़ने के लिए यहाँ आ रहे हैं और यहाँ के यादवों ने बता दिया है कि यहाँ से सांसदी आएंगे तो जीत के कभी जीवन पर नहीं जीत पाएंगे, इसीलिए आदरणीय Akhilesh Yadav जी यहाँ चुनाव नहीं लड़े।
हम सब भारतीय जनता पार्टी को वोट, वोट करेंगे और सारे लोग भारतीय जनता पार्टी में समाहित हो रहे हैं।
ये वो सीट है जहां एमवाई समीकरण का गढ़ कहा जाता है इसे। मुलायम सिंह यादव, Akhilesh Yadav और एक तरीके से यादव परिवार के लिए सबसे सुरक्षित सीट ये मानी जाती है। इसीलिए हमने देखा कि अभी तक के इतिहास को उठाकर अगर आप देख लें तो 2022 से पहले सिर्फ एक बार बीजेपी यहां से चुनाव जीती 2009 में। 2022 में जब उपचुनाव हुए तो बीजेपी ने निरहुआ को यहां से उतारा, भोजपुरी स्टार, और निरहुआ यहां से जीतकर लोकसभा पहुंचे। लेकिन Akhilesh Yadav और समाजवादी पार्टी वक्त के साथ बदल रही है। एमवाई समीकरण को लेकर चलने वाली समाजवादी पार्टी अब पीडीए पर चली गई है। तो समाजवादी पार्टी बदल रही है तो क्या एमवाई समीकरण वाले जो लोग हैं वो भी बदल रहे हैं? क्या मुस्लिम और यादव जो हैं वो उनका मन भी बदल रहा है, वो भी कुछ और सोचने लगे हैं? क्योंकि Azamgarh को अगर आप समझें तो यहां पर एक वक्त ऐसा भी था जब समाजवादी पार्टी के समर्थक यादव दूसरी किसी पार्टी के समर्थक यादवों को छोड़ते नहीं थे। मैं गलत तो नहीं कह रहा हूं, ऐसा ही होता था। यानी कि यादव जो थे वो इंटैक्ट थे, वो सिर्फ और सिर्फ समाजवादी पार्टी के साथ नजर आते थे। लेकिन वक्त ने कैसे बदला है, देखिए यादव समाज के बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं और इनसे मैं आज बात करने वाला हूं कि क्या यादव बदल रहे हैं और बदल रहे हैं तो क्यों बदल रहे हैं, क्या Akhilesh Yadav बदल रहे हैं इसलिए यादव भी बदलने लगे हैं। क्या नाम है बाबूजी आपका?
हमारा नाम तो दुर्ग विजय यादव है।
अच्छा, ये बताइए कि यादव बदल रहे हैं क्योंकि Akhilesh Yadav और समाजवादी पार्टी का रुख भी बदला हुआ नजर आ रहा है, क्या बदलाव हो रहा है,
बिल्कुल बदल बदल रहे हैं, बदल रहे हैं यादव। यादव वोट देंगे बीजेपी को।
क्यों देंगे लेकिन वोट बीजेपी को? हमेशा माना जाता रहा है कि यादव ही तो हैं।
बीजेपी इतना विकास किया है, ब- आपके जिले में विकास किया है, देश में विकास किया है, तो वोट किसको देंगे? यादव कब तक बेवकूफ बन के रहेगा भाई? यादव भी वोट देने जा रहा है, बीजेपी को दिया है तभी दिनेश लाल निरहुआ जीते हैं।
हाँ।
हाँ, यादव वोट नहीं देता भी
एक बार तो गलती से भी कोई जीत हार जाता है, हा?
गलती से नहीं, वोट से जीतता है, गलती से
एक चीज बताइए, Azamgarh में कितने परसेंट यादव हैं जो अपना मन बदल चुके हैं, हृदय परिवर्तन जिनका हो गया है?
बहुत ज्यादा, तीस चालीस परसेंट।
30-40%।
हाँ,
तो खेल हो जाएगा यहाँ तो।
होगा। खेल क्या होगा, वो जीतेगा फिर।
कोई भी उतार दीजिए।
कोई को क्या उतारेंगे?
हाँ।
वो जो जीता था वही जीतेगा।
तो मतलब यादव को उतारेंगे तो ही बीजेपी जीतेगी।
अरे किसी को जिसके पास वोट नहीं रहेगा उसको उतारेंगे।
हाँ।
वो जीत के गया है ना।
आप लोग समाज आप आप लोग या, यादव समाज का ताना बाना तोड़ करके आगे बढ़ गए हैं।
बहुत बड़ा नेता सपा का लड़ा था ना धर्मेंद्र यादव। बिल्कुल हम तोड़ के नहीं बढ़े हैं, हम आज से नहीं, हम जनसंघ के जमाने से चल रहे हैं।
हैं? हाँ। हैं, क्या कह रहे हैं?
जोड़ के बढ़े हैं, तोड़ के नहीं बढ़े हैं यादव।
अच्छा, कैसे जोड़ रहे हैं आप लोग?
देखिए यादव
एम वाई समीकरण को तोड़ दिया आप लोग, आप कह रहे हैं जोड़ रहे हैं।
एम वाई समीकरण तो वैसे भी टूटा हुआ है, ठीक है।
हाँ।
और यहाँ पे Azamgarh में जो पूरा यादव समाज है वो पूरी तरह से उसने सोचा कि आखिर अखिलेश यादव को क्यों वोट दें।
हाँ।
अखिलेश यादव क्या करते हैं यादव समाज के लिए? सिर्फ वोट लेने के अलावा और क्या करते हैं अखिलेश यादव? तुम्हारे ही वास्ते पैदा हुए दुनिया के नजारे, चमकते हैं तुम्हारी रोशनी से चांद और तारे। तुम्हारा गम है गम, औरों का गम ख्वाबों कहानी है। तुम्हारा खून है खून, हमारा खून पानी है। और यादव नहीं है इस देश में,
एक बार ताली बजा दीजिए भाई, इतना बढ़िया शेर मार दिया इन्होंने। हाँ।
और भी यादव हैं भाई, और हम भी यादव हैं।
हाँ।
हम अपने समाज के बारे में सोचते हैं।
क्या नाम है, पूरा नाम बताइए जी।
मैं ब्रजेश यादव हूँ, मेरा नाम ब्रजेश यादव है।
हाँ।
और मैं, मैं देखता हूँ भारतीय जनता पार्टी ने बिना जाति और धर्म के सबका विकास किया है, सबके बारे में सोचा है। कभी यहाँ विश्वविद्यालय क्यों नहीं बना आ, समाजवादी पार्टी की सरकार में?
हाँ।
यहाँ, यहाँ पे हवाई अड्डा क्यों नहीं बना? हवाई पट्टी बनी थी उनके उतरने के लिए, हमने हवाई अड्डा बनाया आम आदमी के चलने के लिए। तो ये भारतीय जनता पार्टी ने किया है, तो क्यों नहीं वोट देगा यादव समाज?
लेकिन थोड़ा मुश्किल लगता है ये सुनना और समझना कि मुसलमान भी, मुस्लिम समुदाय के लोग भी समाजवादी पार्टी से कट जाएं और यादव भी कट जाएं। ये थोड़ा मुश्किल लगता है कि जिन, जिस पार्टी के कोर वोटर, जिस पार्टी की पूरी जो साख है वही यादवों से चलती है, तो यादव कैसे कट जाएंगे?
यादव कट जाएंगे विकास पे के नाम पे भारतीय जनता पार्टी को सभी लोग, हर समुदाय वोट दे रहा है, पूरे देश में दे रहा है। और तीसरी बार प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएगा मोदी जी को, इसमें कोई रोक नहीं पाएगा, न सो कोई शक है।
लेकिन एक चीज बताइए कि क्या यहाँ अखिलेश यादव खड़े हो जाएं, धर्मेंद्र यादव को यहाँ से चुनाव में उतार दिया जाए जो पिछली बार हार गए थे, या यादव परिवार का कोई आदमी आ जाए, तब भी आप लोग बीजेपी के साथ चले जाएंगे क्या?
यहाँ पे यादव, Azamgarh का यादव किसी का बधुआ मजदूर नहीं है, अखिलेश यादव का बधुआ मजदूर नहीं है। अगर उनको शर्म करनी चाहिए यहाँ से लड़ने के लिए यहाँ आ रहे हैं और यहाँ के यादवों ने बता दिया है कि यहाँ से सांसदी आएंगे तो जीत के कभी जीवन पर नहीं जीत पाएंगे, इसीलिए आदरणीय अखिलेश यादव जी यहाँ चुनाव नहीं लड़े, धर्मेंद्र जी को लड़ाया गया, उनको यहाँ के यादव नहीं पसंद करते हैं, किसी को भेजेंगे हरा के भेज देंगे। Azamgarh के यादव हैं।
किसी को भेजेंगे तो हरा के।
हाँ, मुलायम परिवार में आदरणीय नेताजी के परिवार, नेताजी दूसरे नेता थे, वो जमीन धरती पुत्र थे, उनकी बात अलग थी, उनको पूरा यादव समाज मानता था, लेकिन अब वो उनको नहीं मानता है और उनके परिवार को ही मानता है।
तो इतनी नाराजगी आप लोगों की क्यों है यादव परिवार? हाँ।
भेजेंगे तो हारेंगे।
शिवपाल यादव आएंगे यहाँ पर प्रचार करेंगे, बोलेंगे देखिए हम तो अखिलेश यादव जी के साथ ही रहते थे, आते थे आप लोगों के पास, तो आप लोग तब भी नहीं मानेंगे?
नहीं, शिवपाल जी आते थे तो वो उनका वहाँ से विधायक हैं, वहीं रहेंगे, उनके लिए बदायूं हो, बदायूं अपना लड़ रहे हैं।
भैया, जब akhileshyadav जी यहाँ से सांसद थे या धर्मेंद्र यादव जी ने सांसद प्रत्याशी के तौर पर यहाँ काम किया, और हमारे सांसद हैं एक दिनेश लाल यादव निरहुआ, चाहे जीते चाहे हारे, परमानेंट जनता के बीच में बने हुए हैं। और उनके भी सांसद थे जो जिनका बैनर लगाना पड़ा था कि सांसद गायब, आज कभी भी जनता के बीच में नहीं दिखे, तो यादव समाज के लोग क्यों जाएंगे उनके साथ? जो सांसद।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अभिनव यादव है।
अभिनव यादव है। तो यादव जी इस तरह से बात करें ये हजम नहीं होता है, भले ही आप लोग कर रहे हैं, लेकिन भाई बाहर जो दिल्ली में बैठकर देखता है ना, उसको लगता है कि बिहार में यादव लालू यादव परिवार से कट जाए और यूपी में यादव समाजवादी पार्टी से कट जाएं या अलग हो जाएं या नई पार्टी या नई व्यक्ति के साथ चले जाएं, ये तो इसके लिए तो हाजमोला खाना पड़ेगा।
नहीं, ऐसी कोई विशेष बात नहीं है। अभी आ, पिछले समय में, पिछले कार्यकाल में लगभग 10 साल से यहाँ से दुर्गा प्रसाद यादव जी विधायक हैं, 10 बार से। और जब विश्वविद्यालय की मांग की गई थी तो उनके द्वारा यही कहा गया था कि यहाँ विश्वविद्यालय की आवश्यकता नहीं है। क्या युवा के, यहाँ के युवा जो एम वाई जो एम
आप लोग ये कह रहे हैं कि भले ही आप लोग यादव परिवार के साथ समाजवादी पार्टी के साथ रहे, लेकिन उन्होंने आप लोगों के लिए नहीं सोचा।
नहीं, जो एम वाई फैक्टर की आप बात कर रहे हैं यहाँ पर Azamgarh में, वो एम वाई फैक्टर तो यहीं रहता है ना। यहाँ के युवाओं को शिक्षा की आवश्यकता नहीं थी, यहाँ के युवाओं को अन्य विकास की आवश्यकता नहीं।
उन, उन लोगों ने आप लोगों को पढ़ाया नहीं।
नहीं, उन लोगों ने यहाँ के विकास के बारे में सोचा ही नहीं। और आदरणीय सांसद जी ने बहुत सारे कार्य को यहाँ पर कराया, विश्वविद्यालय की मांग की, एयरपोर्ट की मांग की और संगीत महाविद्यालय की मांग की, जो धरातल पर दिख रहा है सारा कार्यक्रम केवल 16 महीने के अंदर। और जब 5 साल के सांसद होंगे तो क्या स्थिति होगी ये सभी लोग जानते हैं।
देखिए, ये निरहुआ हो सकता है कि अपने एक तो स्टार भी हैं, अपने क्षेत्र में रहते हैं, घूमते रहते हैं, तो लोगों का थोड़ा सा जुड़ाव भी होता है। वैसे यहाँ ये यादवों का गढ़ क्यों है ये भी मैं आपको बता देता हूं। ये समाजवादी पार्टी का गढ़ क्यों है? क्योंकि मुस्लिम और यादव अगर तय कर लें किसी पार्टी किसी नेता को जिताना है तो फिर उस पार्टी की जीत तय मानी जाती है। और यही वजह है कि यहाँ इस लोकसभा क्षेत्र में जो पांच विधानसभा की सीटें हैं उस पर समाजवादी पार्टी का कब्जा है। पांचों सीट समाजवादी पार्टी के पास है। ऐसे में 2022 के बाद अगर 2024 में भी ये सीट समाजवादी पार्टी को नहीं मिलती है तो ये अतिशयोक्ति से कम नहीं है। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अजय यादव है। देखिए, ये सब भ्रम है कि गढ़ है एम वाई का, कोई गड़बड़ नहीं है। हम, हम सब भारतीय जनता पार्टी को वोट, वोट करेंगे और सारे लोग भारतीय जनता पार्टी में समाहित हो रहे हैं। भारतीय, भारतीय जनता पार्टी
समंदर है कि समाहित हो जाएंगे?
हो रहे हैं, समाहित हो रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ऐसा काम कर रही है, उसमें न कोई जाति है, न धर्म है, न विशेष है, न वर्ग है, सबके लिए काम कर रही है। जितनी योजनाएं चला रही हैं सबके लिए कर रही है, तो काहे नहीं हम लोग समाहित होंगे उसमें? हम लोग उसमें जाएंगे। हम लोग
तो पहले जात वर्ग धर्म देखकर काम हो रहा था।
हाँ, पहले होता था ना, पहले
पहले देखते थे कि अगर Akhilesh Yadav या मुलायम सिंह यादव सत्ता में हैं, वो मुख्यमंत्री हैं, तो इधर सारे थाने में यादवों की संख्या थोड़ी बढ़ जाती थी, थाना इंचार्ज यादव ही होते थे, हैं? ऐसा होता था।
देखिए एक चीज बता दें, कि पिछली सरकार की कोई पांच योजना का नाम बता दे किसी एक गांव में पांच परिवार को मिली हो। और मैं मेरा दूसरा सवाल है कि इस सरकार की किसी एक गांव में किसी पांच व्यक्ति का नाम बतावें कि जिनको कोई योजना न मिली हो। इसलिए भारतीय जनता पार्टी
आप पांच योजना बता दीजिए जो मिली है।
कोई योजना बच, कोई व्यक्ति बचा ही नहीं है इस धरती पर कि जो कोई किसी न किसी योजना से लाभ न लिया हो।
तो बताइए ना, एक दो पे चलिए पांच छोड़िए, एक दो तो बताइए, नहीं तो लोग कहेंगे कि फर्जी में अंधभक्त हैं आप, मोदी जी के अंधभक्त हैं।
देखिए, किसान सम्मान निधि सबको मिल रही है। हम अंधभक्त नहीं है, वह सबके लिए, गरीब के लिए काम कर रहे हैं, धरती पर काम कर रहे हैं, गरीबों के लिए काम कर रहे हैं।
नहीं, पांच, आपने पांच का जिक्र किया, मैं कह रहा हूं चलिए कुछ योजना बताइए जो सबको मिला हो।
देखिए,
केंद्र सरकार की बता दीजिए, योगी जी की बता दीजिए।
बता रहा हूँ, सम्मान निधि सबको मिली है, आयुष्मान कार्ड जो जिस तरह का पात्र है उस तरह का मिला है सबको। तमाम योजनाएं हैं जो जमीन पर दौड़ रही हैं। शौचालय मिला है, आवास।
शौचालय मिला है, मकान मिला है। इस सरकार की कोई भी ऐसी योजना जो फ्री में राशन मिल रहा है, तो जनता को ना पता हो ऐसा है ही नहीं है।